दोस्तों, टाइम था 12 जनवरी 2007 का, जब Wade Steffey Purdue University Indiana America में अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के लिए जाता है। अभी उसका फर्स्ट सेमेस्टर चल ही रहा था, सारे के सारे बच्चे एडमिशन ले रहे थे उस यूनिवर्सिटी में, और आज का दिन था 12 जनवरी 2007 का। शाम का लगभग साढ़े सात बजे का टाइम हो चुका था जब वेड अपनी यूनिवर्सिटी के मैस में जा पहुंचता है खाना वगैरह खाने के लिए, और वहां पर वो अपने काफी सारे दोस्तों से भी मिलता है। काफी सारे ऐसे थे जो इससे पहले भी इसके साथ पढ़ाई कर चुके थे और काफी सारे ऐसे जो कि अभी-अभी उसके दोस्त बने थे। तो वेड उनके पास बैठकर वहीं पर खाना वगैरह खाता है और खाना खाने के बाद साढ़े आठ बजे के लगभग का टाइम हो चुका था जब वो वापस अपने हॉस्टल आने लगता है। लेकिन तभी उसने सोचा कि उसका जो रूममेट है, जो उसका साथी है, वो तो अपने घर पर गया हुआ है, तो वो रूम पर अकेला रह जाएगा। तो उसने ये डिसाइड किया कि यहीं पास में ही मौजूद ओवन हॉल हॉस्टल में थोड़ा टाइम बिताएगा, क्योंकि यहाँ पर भी उसके काफी सारे फ्रेंड्स रहा करते थे। वेड के हॉस्टल का नाम कैरिकोड वेस्ट हॉस्टल था। तो उसने ये बात सोची कि यार मैं इतनी देर अकेले मेरे रूम में क्या करूंगा, चलो मैं मेरे इन्हीं दोस्तों से मिल लेता हूँ। ये सारी चीजें सोचकर वेड अपने दोस्तों के पास उसी हॉस्टल में जाने लगता है। वो उनके रूम में भी पहुंच जाता है और वहां पर जाते ही उसे पता चलता है कि इसके सारे के सारे दोस्त तो आज लगता है पार्टी करने के मूड में हैं, क्योंकि वो लोग वहां पर ड्रिंक वगैरह कर रहे थे। तो वेड ने भी जाकर अपने उन दोस्तों को ज्वाइन किया और वो भी उन लोगों के साथ ही ड्रिंक करने लगता है। वो लगभग एक घंटे तक इसी तरह ड्रिंक करते हैं और उसके बाद उन लोगों को पता चलता है कि यहीं पास में ही मौजूद लगभग उनके हॉस्टल से एक किलोमीटर दूर लेट नाइट पार्टी हो रही है। तो आज का दिन शुक्रवार है, अगले दिन की भी छुट्टी है, उससे अगले दिन की भी छुट्टी है। तो उन लोगों ने ये प्लान बनाया कि वो लोग इस पार्टी में जाएंगे और वहां पर बड़े ही अच्छे से ड्रिंक करेंगे, क्योंकि अगले दो दिनों की तो उनके लिए छुट्टी है ही। वेड और उसके दोस्त ये प्लान बनाकर उस पार्टी में जाते हैं और उन लोगों ने वहां पर जमकर शराब पी। जब वो लोग सारे के सारे सेट हो चुके थे तो इससे पहले ही काफी सारे ऐसे भी दोस्त उनके थे जो कि बीच में ही ये बात बोल पड़ते हैं कि उन्हें अब नींद आ रही है और अब वो वापस हॉस्टल जाकर सो रहे हैं। तो इसी तरह काफी सारे दोस्त तो वेड के पहले ही जा चुके थे और एक दो ऐसे भी थे जो कि अभी भी उसके साथ ड्रिंक कर रहे थे और अब वेड ने भी ये बात उन्हें कही कि अब हमें जाकर सो जाना चाहिए। उसके दोस्त भी इस बात के लिए राजी हो गए। उसके दोस्त अपने हॉस्टल चले जाते हैं और वेड अपने हॉस्टल आने लगता है, लेकिन उसे लगभग पाँच दस मिनट ही अपने हॉस्टल की तरफ जाते हुए हुई होगी कि उसे याद आता है कि उसने अपना जैकेट तो अपने दोस्त के हॉस्टल में ही छोड़ दिया है और अभी ठंड शुरू हो चुकी है और उसे अपनी जैकेट सुबह भी चाहिए होगी। तो वेड ने ये प्लानिंग बनाई कि वो अपने दोस्त के हॉस्टल दोबारा से जाएगा और अपनी जैकेट लेकर वापस आएगा और यही बात वो सोचकर ओवन हॉल हॉस्टल जा पहुंचता है। वहां पर जाते ही उसे पता चलता है कि अब रात काफी ज्यादा हो चुकी है तो हॉस्टल बंद हो चुका है। हॉस्टल के डोर पर कुछ इस तरह का एक लॉक लगा हुआ था कि जो बच्चे हॉस्टल के अंदर रहते हैं उन लोगों के पास एक I card था जिसे वो डोर से टच करके अंदर आ सकते थे, क्योंकि उनके I card से वो गेट खुल जाता था।
या फिर वेड के पास दूसरा रास्ता ये था कि वेड का कोई दोस्त हॉस्टल के दरवाजे को अंदर से खोल दे। तो वेड उस हॉस्टल के नीचे आता है और अपने दोस्तों के पास कॉल करने लगता है। उसने काफी ज्यादा शराब पी रखी थी, जिसके कारण उसने लगभग छह बार फोन मिलाया और उनमें से चार बार उसने गलत नंबर डायल किया। दो बार उसने अपने दोस्तों का नंबर डायल किया, लेकिन वो लोग भी उसी की तरह इतने ज्यादा नशे में हो चुके थे कि वो लोग अपने हॉस्टल रूम में जाते ही सो गए। उन्होंने उसका फोन नहीं उठाया और चार गलत नंबर जो उसने मिलाए थे तो उन सामने वाले लोगों ने यही बात वेड से कही कि आपने गलत नंबर डायल कर रखा है, जरा देखकर नंबर को डायल कीजिए। वेड अब कंफ्यूज हो गया कि उसके दोस्त तो फोन उठा नहीं रहे और अब वो करे तो क्या करे। तभी वेड ने देखा कि इस हॉस्टल के अंदर कुछ एक बच्चे अब नीचे घूम रहे हैं, तो उसने उसका दरवाजा खटखटाना शुरू कर दिया और ये बात कही कि वो हॉस्टल के अंदर जाना चाहता है। दरअसल वो हॉस्टल का गेट ट्रांसपेरेंट था, जिसके बाद अंदर वाले बच्चों ने जब ये बात देखी कि बाहर से उन्हें कोई बोल रहा है तो वो लोग दरवाजे के पास आते हैं और उन लोगों ने वेड से पूछा कि आखिरकार तुम्हें क्या चाहिए। तो वेड ने अपनी पूरी बात बताई कि वो इस, इस तरह अंदर आना चाहता है अपने दोस्तों के पास, वो अपना जैकेट भूल गया है। लेकिन अंदर वाले बच्चों ने जब ये बात देखी कि वेड ने काफी ज्यादा ड्रिंक कर रखी है तो उन लोगों ने उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और यही बात सोचकर कि पता नहीं ये कौन पियक्कड़ है जो गलती से यहाँ पर आ पहुंचा होगा, ये बात सोचकर वो अपने अपने रूम में चले जाते हैं। लेकिन वेड जब ये देखता है कि ना तो उसका दोस्त फोन उठा रहा है और ना ही ये जो अंदर बच्चे घूम रहे हैं, ना ही ये दरवाजा खोल रहे हैं, तो वो वापस जाने के बारे में सोचता है और वो वापस वहां से निकल भी पड़ता है। उसके बाद टाइम आया 16 जनवरी 2007 का, जब मंगलवार के दिन उसका रूममेट वापस अपने घर से आता है और वहां पर आकर उसे पता चलता है कि उसका रूममेट वेड तो वहां पर है ही नहीं। तो उसने उसके पास कॉल किया, काफी सारे मैसेजेस किए और उसे हॉस्टल में ढूंढना शुरू किया। उसके और दोस्तों से जब उसने पूछताछ की तो उन लोगों ने वेड के रूममेट से ये बात कही कि उन लोगों ने उसे फ्राइडे के बाद तो देखा ही नहीं है। उसके दोस्त ने ये बात सोची कि हो सकता है वो भी अपने घर पर चला गया होगा, तो उसने वेड के घर वालों के पास जब फोन किया तो वेड के घर वाले भी ये बात कहते हैं कि वो वापस घर पर तो नहीं आया और उसे तो हॉस्टल में ही होना चाहिए। उसका रूममेट पूरे हॉस्टल को छान देता है, पूरी की पूरी यूनिवर्सिटी में वो घूम कर आ चुका था, जितने भी जानने पहचानने वाले लोग थे उन सभी से भी वो बातें कर चुका था, लेकिन वेड के बारे में उसे कोई भी जानकारी नहीं मिली। तो आखिरकार उसने पुलिस के पास कॉल कर दिया और अपनी सारी की सारी घटना के बारे में बताया कि इस तरह उसका दोस्त यहाँ पर उसके साथ रहा करता था, लेकिन जब वो अपने घर से वापस आया और उसने यहाँ पर आकर उसे ढूंढा तो वो मिला ही नहीं। पुलिस भी वहां पर आकर वेड को ढूंढने की कोशिश करती है, उसके बारे में काफी सारे बच्चों से पूछताछ की, लेकिन उसके बारे में कोई भी जानकारी पुलिस को नहीं मिली। तो आखिर में पुलिस ने उसके फोन को ट्रेस करना शुरू किया और पुलिस को पता चलता है कि वेड का फोन वहीं ओवन हॉल हॉस्टल में ही है। पुलिस ने उनका पूरा हॉस्टल छान मारा, लेकिन उनके हाथ कुछ भी नहीं लगा। वहां आसपास में जितनी भी जगह थी पुलिस ने उन सभी को भी ढूंढ दिया और ये रिक्वेस्ट उनके college में भी की गई कि इस इस तरह आपके college का एक बच्चा गायब हो गया है, उसे ढूंढवाने में हमारी मदद कीजिए, जिसके कारण वहाँ पर वॉलेंटियर के तौर पर काफ़ी सारे लोग इकट्ठा हो चुके थे और वो सारे लोग मिलकर वेट को ढूंढते हैं, लेकिन फिर भी वेट नहीं मिलता। खोजबीन यूँ ही जारी रहती है और यूँ ही छानबीन करते करते एक टाइम ऐसा आया जब पुलिस को वेड का एक जूता मिलता है। जूता तो मिल गया, लेकिन इसके अलावा वेड कहाँ पर था अभी तक इस बारे में पुलिस को कोई जानकारी नहीं थी और काफी दिनों तक ये रिसर्च यूँ ही चलाने के बाद आखिरकार बंद कर दी गई। इस घटना को बीते हुए लगभग दो महीने बीत चुके थे, लेकिन अभी तक वेड के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं थी। और उसके बाद एक टाइम ऐसा आया जब वहां ओवन हॉल हॉस्टल में एक धोबी वहां पर मौजूद सारे के सारे बच्चों के जब कपड़े धोने के लिए वहां पर आया हुआ था, जहां पर कि कपड़े धोने की मशीनें लगी हुई थी, तो वो वहां पर सिर्फ कपड़े ही धो रहा था कि तभी उसे वहां पर एक अजीब सी छन-छन की आवाज आती है। पहले तो उसे ये बात लगी कि शायद किसी बच्चे के कपड़ों में कोई सिक्के वगैरह रहे होंगे और अब उसने वो सारे के सारे कपड़े मशीन में धोने के लिए डाल रखे हैं, तो ये आवाज़ मशीन से आ रही होगी। उसने सारी की सारी मशीनों को कान लगा लगा कर सुना, लेकिन वहां से वो आवाज़ नहीं आ रही थी। और इसी तरह वो आवाज़ का पीछा करते करते जा पहुंचता है एक ऐसी जगह पर जहां पर पूरे तरीके से अंधेरा फैला हुआ था। तो वो वापस आता है और अपने साथ एक टॉर्च लेकर उस कमरे में जाता है। जैसे ही वो उस कमरे में घुसा तो उसे काफी ज्यादा बदबू आती है, लेकिन इसने इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और उसने स्विच ढूंढना शुरू किया कि पहले मैं यहाँ की लाइट जला लेता हूँ। और लाइट जलाने के बाद उसके सामने जो मंजर आया उसे देखकर उसकी रूह कांप गई। वो जल्द से जल्द बाहर आता है और वहां आसपास में जितने भी लोग मौजूद थे उन्हें ये बात बोलता है कि तुरंत पुलिस को बुलाओ। पुलिस वहां पर आ जाती है और वो अपने साथ पुलिस को लेकर जब अंदर जाता है तो उसने ये बात बताई कि उसने यहाँ पर क्या देखा और इस तरह की यहाँ पर स्मेल आ रही है और ये सारी की सारी बातें बताते बताते ट्रांसफार्मर रूम में लेकर जाता है। वहां पर जाते ही पुलिस वालों ने देखा कि यहाँ पर तो एक आदमी का काफी ज्यादा बुरा हाल हो चुका है और पुलिस ने इस बारे में छानबीन करनी शुरू की कि आखिरकार इसके साथ क्या हुआ था और ये बंदा कौन है और यहाँ पर ये किस तरह से आ पहुंचा। और पुलिस जब उस बॉडी के ऊपर काफी दिनों तक छानबीन करती है और ये बात जानने की कोशिश करती है कि यहाँ पर क्या हुआ था, तो उन्हें पता चलता है कि वेड नाम के एक लड़के को जो वो दो महीने पहले ढूंढ रहे थे ये वही है। और वहां पर मौजूद सारी की सारी चीजों को देखकर, वहां पर मिले जो भी एविडेंस थे उन्हें देखकर, वहां पर जो और लड़के मौजूद थे उन लोगों ने जो कुछ बातें बताई उन सभी को सुनकर पुलिस को इसी बात का पता चलता है वेड उस दिन अपनी जैकेट लेने के लिए यहाँ पर आया था, किसी ने दरवाजा तो नहीं खोला तो वो वापस जाने लगता है, लेकिन उसके दिमाग में उसने काफी सारा नशा कर रखा था तो ये बात तो बैठ ही चुकी थी कि वो अपनी जैकेट लेकर जाएगा। तो हो सकता है वो पहले तो जाने वाला हो, लेकिन हो सकता है उसके बाद उसने ये बात सोची हो कि इस हॉस्टल के अंदर जाने का पीछे से कोई रास्ता होगा। तो वो यहाँ पर आया और उसके बाद उसे ये दरवाजा दिखा होगा और इस दरवाजे के बाहर ही वेड का एक जूता भी पुलिस वालों को मिला था। वेड इस कमरे के अंदर घुस तो गया होगा, लेकिन उसके बाद उसे आगे कुछ नजर नहीं आया होगा, क्योंकि एक तो उसने काफी सारा नशा कर रखा था ऊपर से रात भी थी और इस कमरे में हद से ज़्यादा अंधेरा भी था, तो वो इस कमरे में घुस गया होगा। लेकिन जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ है तो कुछ एक जो रोशनी बाहर से आ रही थी वो भी हो सकता है बंद हो गई हो, जिसके कारण वेड ने अपना एक जूता निकालकर इस दरवाजे के बीच लगा दिया होगा ताकि ये दरवाज़ा बंद ना हो और इस कमरे के अंदर थोड़ी थोड़ी रोशनी आती रहे। उसके बाद वो सीधा का सीधा चलता रहा, उसे ज़्यादा कुछ तो दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन वो इसी आस में आगे से आगे बढ़ता रहा कि हो सकता है इस कमरे का एक दूसरा दरवाज़ा भी होगा जो कि इस हॉस्टल के सीधा अंदर ही खुलेगा। तो इसी बात को सोचते सोचते वो आगे बढ़ता है और धीरे धीरे वो जा पहुंचता है एक बड़ी सी मशीन के पास। दरअसल ये मशीन कुछ और नहीं जबकि एक ट्रांसफार्मर थी और इसके साथ में ही पास में ही एक जनरेटर भी रखा हुआ था। पूरे हॉस्टल में जो बिजली जाया करती थी उसे दरअसल यहीं से मैनेज किया जाता था। तो वो यहाँ से धीरे धीरे आगे बढ़ता रहा, लेकिन एक टाइम ऐसा आया जब आगे चलकर दीवार आ गई और वो मशीन भी उस दीवार से काफ़ी ज़्यादा नज़दीक थी। पहले तो उसने ये सोचा होगा कि वो धीरे धीरे कर अगर इस मशीन और दीवार के बीच से होकर अगर सीधा निकल जाए तो दूसरी तरफ दरवाज़ा होगा जिससे वो इसके अंदर चला जाएगा, लेकिन शायद उसे इस बारे में कोई अंदाज़ा नहीं होगा कि दीवार और मशीन के जिस छोटी सी जगह से वो निकल कर जाने की कोशिश कर रहा है दरअसल वो दूसरी तरफ मशीन नहीं जबकि ट्रांसफार्मर है। और इसी तरह वो आगे बढ़ता रहा, लेकिन एक टाइम ऐसा आया जब उस ट्रांसफार्मर में एक छोटा सा छेद था और उसके अंदर वेड की उंगली चली जाती है। ट्रांसफार्मर के अंदर इस टाइम लगभग 4000 वोल्ट का करंट दौड़ रहा था और जैसे ही वेड इसके पास से जा रहा था तो उसकी एक उंगली इस ट्रांसफार्मर के अंदर चली जाती है और जैसे ही वो उंगली अंदर जाती है तो वहां पर मौजूद काफी सारे ऐसे उस ट्रांसफार्मर के तार थे जो कि वेड को टच कर लेते हैं और इतने तेज करंट का झटका उसकी वहीं पर जान ले लेता है। उसकी मौत तो वहीं पर उसी टाइम हो चुकी थी, लेकिन बाद में जब इसका रूममेट आता है, उसने इसे संभाला होगा तो ये नहीं मिला तो उसने हमारे पास कॉल किया होगा। लेकिन हो सकता है अगर उस दरवाजे के बाहर ही एक बड़ा सा ताला लगा दिया जाता तो वेड उस ताले को देखकर हो सकता है जबरदस्ती उसके अंदर घुसने की कोशिश ना करता और आज उस बच्चे की जान बच जाती। बाद में यूनिवर्सिटी वालों ने अपनी गलती मानी और वेड की फैमिली को मुआवजे के तौर पर पांच लाख रुपए भी दिए। लेकिन वेड की फैमिली का ये कहना था कि इन पैसों से उनका बच्चा वापस नहीं आएगा और वो यूनिवर्सिटी वालों से यही रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपने सारे के सारे इक्विपमेंट्स को थोड़ा अच्छे से रखें, क्योंकि ऐसे में बच्चों की जान चली जाती है और इस तरह सिर्फ मुआवजा दे देने से किसी का बच्चा वापस लौट कर नहीं आ सकता। वैसे दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि उस दिन असल में गलती किसकी थी? वेड की, जो कि काफी ज्यादा शराब पी लेता है और उसके बाद एक ऐसे रास्ते से अंदर जाने की कोशिश करता है जो कि असल में अंदर जाने के लिए बनाया ही नहीं गया था, या फिर दूसरी तरफ यूनिवर्सिटी वालों की जिन्होंने उस दरवाजे के ऊपर एक बड़ा सा ताला नहीं लगाया ताकि बाहर से ही बंदा समझ पाए कि ये दरवाजा अंदर जाने के लिए नहीं बना है। अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट महेंद्र शर्मा को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए केस के साथ।